हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के इस प्लेटफॉर्म पर, जहां मिलता है आपको बिल्कुल ही फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। बात करें हम किंडरगार्टन की या फिर हो class 12th, यहां पर आपको सारे क्लासेस के वीडियो लेक्चर्स दिए जाते हैं बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट, और वो भी पूरे क्वालिटी कंटेंट के साथ। साथ साथ आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए भी बहुत सारे वीडियोस बनाए जा रहे हैं जिनको देख करके आप अपने अपकमिंग बोर्ड एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो मैं शुभम श्रीवास्तव स्वागत करता हूं आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर। Class 12th biology NCERT Exemplar की जो सीरीज चल रही है, इसमें हमारी गाड़ी आज आ पहुंची है chapter number 5 principle of inheritance and variation के very short answer type questions की तरफ। Very short answer type questions को आंसर करने का तरीका हम जानते हैं। यहां पर हमसे जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो काफी बेसिक होता है। अगर क्वेश्चन बेसिक नहीं भी है, अगर क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी भी है, फिर भी हमारा जो आंसर करने का तरीका है वो काफी कम शब्दों में होता है। लेकिन एक चीज का ध्यान यहां पर यह भी रखना होता है कि शब्दों को कम करने के चक्कर में ऐसा कोई मेन पॉइंट हमसे ना छूट जाए जो वो क्वेश्चन डिमांड कर रहा है। तो इन सभी बातों को अपने दिमाग में रखना है और दिमाग में रखने के बाद अपने इस प्यारे प्यारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, उनके आंसर्स देने हैं। तो एक एक करके हम देखेंगे कि इस very short answer type questions में हमसे कौन-कौन से सवाल पूछे गए हैं। तो एक एक करके आ जाते हैं यहां पर, और हमारे सामने इस तरीके से हमारा पहला सवाल आ चुका है। और पहला सवाल हमसे क्या कहता है, एक नजर डालेंगे जरा। सवाल कहता है कि what is the cross between the progeny of F1 and the homozygous recessive parent call, how it is useful. तो कहने का मतलब है कि एक क्रॉस किया जा रहा है, मतलब दो के बीच में क्रॉस है। फॉर एग्जाम्पल यहां पर कोई ए है और बी, इन दोनों के बीच में क्रॉस करवाया जा रहा है। ठीक है, कहता है कि the cross between the progeny of F1, तो ए जो है this is the progeny of F1, ये F1 का प्रोजेनी है, और क्या है and the homozygous recessive parent. और यहां पर ये कौन सा है, तो ये होमोजाइगस है, होमोजाइगस और साथ साथ ये क्या है, ये रिसेसिव, रिसेसिव पेरेंट है ये। ठीक है, इनके बीच में क्रॉस करवाया गया है और हमें बताना है कि इस क्रॉस का क्या नाम है, इस क्रॉस को हम किस नाम से जानते हैं, what is the name of this cross, हमारा सवाल यही है। साथ साथ हमारा सवाल ये भी है कि how is it useful, और ये यूजफुल कैसे है, ये भी हमें बताना है। तो हमने अपने माइंड मैप में देखा था एक टॉपिक जिसका नाम था टेस्ट क्रॉस। वहां पर हमने देखा था कि हमें जिसका जीनोटाइप मालूम नहीं होता, फिर हम उसे होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस करवाते हैं, तो फिर जाकर के हमें कुछ रिजल्ट्स मिलते हैं जिनके मदद से हम फिर उनके जीनोटाइप्स को हम जान पाते हैं। तो कह रहा है कि The cross between the progeny of F1, progeny of F1 का मतलब है कि that is F2 generation, and the homozygous recessive parent is called test cross and useful to identify the genotype, that is the genetic makeup of a plant whose phenotype visible expression is known. Phenotype हमें पता है, हमें दिखने, हमें देखने को मिल रहा है कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें कि हमें दिख रहा है कि this is a tall plant, tall है हमें पता है, लेकिन ये टॉल में either it is capital T capital T या फिर ये कैपिटल टी स्मॉल टी है, हमें ये चीज नहीं पता है। हमें ये चीज बाहर से पता है कि ये टॉल है, लेकिन ये कैपिटल टी कैपिटल टी होने की वजह से टॉल है या फिर ये कैपिटल टी स्मॉल टी होने की वजह से टॉल है। तो ये हम टेस्ट करेंगे इसका, and this test is known as test cross. तो इस तरीके से फिर हम अपने इस, अ, क्रॉस को करवाएंगे और फिर हम ये चीज जान पाते हैं। तो ये इसलिए यूजफुल है कि जो हमारा अननोन जीनोटाइप है उसको हम पता कर सकते हैं इस क्रॉस, इस क्रॉस के मदद से। तो इसलिए इसका ये आंसर हो जाएगा। आप इसको नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलेंगे आगे अपने अगले सवाल की तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा गया है। साथ साथ आपके लिए एक और चीज, that is कि अगर आपको चीजें समझ में नहीं आ रही हैं तो आपका फर्ज बनता है कि आप चीजों को बार बार पूछें। आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपको अच्छा लग रहा है वो भी बता सकते हैं, अगर आपको चीजें समझ में नहीं आ रही हैं वो भी बता सकते हैं। कैसे हम चीजों को और बेहतर कर सकें इसके लिए आपको आपका कमेंट करना जरूरी है। तो फिर इसको आप स्क्रीनशॉट करो। फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर टू हमारे सामने आ चुका है और क्वेश्चन नंबर टू हमसे क्या कहता है, एक नजर डालेंगे इस पे तो कहता है कि do you think Mendel's law of inheritance. तो बात की जा रही है मेंडल्स लॉ ऑफ Inheritance की। मेंडल्स लॉ ऑफ Inheritance के बारे में अगर डिस्कशन हम करें तो हमें समझ में आता है कि मेंडल ने कुल तीन लॉज दिए थे। पहले लॉ को हम लोग कहे थे लॉ ऑफ डोमिनेंस के नाम से हमने उसे बुलाया था। दूसरे लॉ को हमने लॉ ऑफ सेग्रीगेशन के नाम से बुलाया था। और फिर हमारे पास एक तीसरा लॉ था जिसका हमने लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट के नाम से हम जानते हैं। ये तीनों लॉ कुल मिला के यही हमें बताने की कोशिश करता है कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म जो अपने बच्चे को जन्म दे रहा है उसका जो बच्चा है वो अपने माँ-बाप जैसा क्यों दिखता है, क्या ऐसी चीजें होती हैं जिस कारण से जो जेनेटिक वाली जो चीजें हैं वो उनके बच्चों में ट्रांसफर होती रहती हैं। ये सारी चीजों ये कुल मिलाकर के अगर एक, एक हम समरी अगर लेके चले तो ये ऐसा कुछ बताया था। लॉ ऑफ डोमिनेंस ने हम ये बताया था कि जितने भी कैरेक्टर्स हैं वो कंट्रोल किए जा रहे हैं एक डिस्क्रीट यूनिट से जिसे हम फैक्टर के नाम से जानते हैं।
ये हमेशा पेयर में होते हैं और साथ साथ पेयर में होने के बाद अगर हेटेरोजाइगस कंडीशन है, फॉर एग्जांपल की कैपिटल टी और स्मॉल टी का कंडीशन है, तो इस वाले केस में एक जो है वो डोमिनेंट हो जाएगा और दूसरा जो है वो रिसेसिव हो जाएगा। डोमिनेंट वो होगा जो अपना असर दिखाएगा, उसे हम डोमिनेंट कहेंगे, और दूसरा होने के बावजूद वो रिसेसिव फॉर्म में बैठा रहेगा, छिप के वो बैठा रहता है। सो ये चीजें थी। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में बताया था कि जब गैमेटोजेनेसिस हो रहा है तो उस वक्त चीजों का सेपरेशन होता है और फिर वो रैंडमली सेलेक्ट किया जाता है कि आइदर उधर उस गैमेट में ये कैपिटल टी जाएगा या फिर स्मॉल टी जाएगा। लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट ये बताता है कि कोई एक कैरेक्टर जो है वो दूसरे पे डिपेंड नहीं करता है, दोनों का से, दोनों का जो सेग्रीगेशन है वो अपने आप में इंडिपेंडेंट है, दे बोथ आर इंडिपेंडेंट। और इसको समझने के लिए हमने कुछ ऐसा लिया था, हमने ये पढ़ा था इसके लिए सीड के कलर और सीड के शेप की बात की थी, ठीक है। और हमने ये बार-बार देखा है कि सीड का शेप जो है वो उसके कलर से किसी तरीके से डिपेंडेंट नहीं है और सीड का जो कलर है वो उसके शेप पे डिपेंडेंट नहीं है। सीड का जो कलर होना है वो होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि सीड के शेप के कारण सीड के कलर में चेंज आ जाए या फिर सीड के कलर के कारण सीड के शेप में चेंज आ जाए। तो ये सारी बातें मेंडल ने हमें बताया है। फिर आगे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, कह रहे हैं कि do you think the Mendel's law of inheritance would have been different, कुछ अलग होता if the characters that he chosen were located on the same chromosomes. तो कहने का मतलब ये है कि ऐसा क्या होता कि जो मेंडल ने कुछ कैरेक्टर्स लिए थे उन कैरेक्टर्स के बेसिस पे मेंडल ने इसके ऊपर स्टडी किया, स्टडी करने के बाद अपने कुछ, अ, उनके कुछ, अ, जो रिजल्ट आए उन रिजल्ट के आधार पे मेंडल ने कुछ लॉ दिया और मेंडल बिल्कुल सही भी थे। लेकिन यहां पर यह कह रहा है कि क्या मेंडल के लॉ में किसी तरीके का परिवर्तन आता अगर उन्होंने ऐसे कैरेक्टर को चूज किया होता जो सेम क्रोमोसोम पे लोकेटेड है। अब सवाल ये उठता है कि सेम क्रोमोसोम पे अगर वो लोकेटेड हैं तो क्या चेंजेस उसमें देखने को मिल रहे होंगे। तो कहता है कि the link gene would not have segregated and got assorted independently during gamete formation. जो गैमेट फॉर्मेशन के दौरान ये दोनों इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट होते हैं, ऐसी चीजें फिर नहीं देखने को मिलती अगर दोनों, अगर दोनों जो हैं वो सेम क्रोमोसोम के ऊपर मौजूद होते। तो सेम क्रोमोसोम के ऊपर मौजूद होते तो ये इंडिपेंडेंटली वो सेग्रीगेट नहीं कर पाते। इस कारण से हो सकता है कि law of independent assorted, uh, independently during the gamete formation, thus the law of segregation and independent assortment would not have been developed. तो चूंकि यहां पर मेंडल ने जो चीजें बताई, लेकिन अगर ये अगर सेम क्रोमोसोम पे लोकेटेड होता तो फिर ये इंडिपेंडेंटली अशॉर्ट नहीं कर पाता, इसका सेग्रीगेशन जो है वो इंडिपेंडेंटली नहीं होता, वो डिपेंड करता है एक दूसरे के ऊपर। तो यहां पर लॉ ऑफ सेग्रीगेशन और इंडिपेंडेंट अशॉर्टमेंट जो है इसमें चेंज आ सकता था। तो ये वाली चीजें जो मेंडल ने बताई थी ये कुछ और भी हो सकता था। तो फिलहाल इसको आप स्क्रीनशॉट निकाल लो, फिर हम चलते हैं आगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
तो क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे सामने आ चुका है और एक नजर डालेंगे कि पूछ क्या रहा है। तो कहता है कि enlist the steps of controlled cross pollination. Cross pollination के बारे में हमने कई बार पढ़ा है, हमने इसके बारे में चैप्टर टू से पढ़ा है। क्रॉस पॉलिनेशन ऐसी चीज है कि जिसमें कि दो अलग अलग, जिसमें कि मेल प्लांट अलग होते हैं या फिर फीमेल प्लांट अलग होते हैं, ठीक है। मेल प्लांट अलग है, फीमेल प्लांट अलग है। हमें क्या करवाना होता है यहाँ पर, आ, तो फॉर एग्जाम्पल हम ऐसे देखते हैं कि अगर हमने पॉलिनेशन के ऊपर डिस्कशन किया था तो हमने देखा था इसके तीन केस। एक हमने देखा था ऑटोगैमी, दूसरा देखा था जीटोनोगैमी और तीसरा देखा था हमने जेनोगैमी, ठीक है। ऑटोगैमी की कहानी ये थी कि मतलब यहां पर कि एक ही फ्लावर है और एक फ्लावर के अंदर क्या हो रहा होता है, तो इसी के अंदर male as well as female दोनों पार्ट मौजूद हैं, तो ये आपस में पॉलिनेशन कर लेते हैं। जीटोनोगैमी की बात करें तो इसमें क्या होता था, इसमें एक प्लांट है सर, लेकिन एक प्लांट के क्या होते हैं, दो अलग-अलग फ्लावर होते हैं, एक है मेल फ्लावर और एक है यहां पर फीमेल फ्लावर, इन दोनों के बीच में हो रहा होता है। जेनोगैमी में क्या है कि दो प्लांट्स हो सकते हैं, एक मेल प्लांट अलग होता है और फीमेल प्लांट अलग होता है, ठीक है। तो जेनोगैमी में कभी भी हमें यहां पर, जेनोगैमी वाले केस में कभी भी हमें यहां पर सेल्फ पॉलिनेशन देखने को नहीं मिलने वाला। जिटोनोगैमी की बात करें तो चूंकि ये भी एक काइंड ऑफ क्रॉस पॉलिनेशन है, जस्ट बिकॉज की दो अलग-अलग फ्लावर्स के बीच में हो रहा है, लेकिन इन दिस केस यहां पर हमेशा ऑटोगैमी हो जाएगा, मतलब हमेशा यहां पर क्या हो जाएगा सर, हमेशा यहां पर सेल्फ पॉलिनेशन देखने को मिलेगा। तो लेकिन यहां पर क्या कह रहा है कि enlist the steps of control cross pollination, लेकिन अब हम क्या कर रहे हैं, इसी में हम क्रॉस पॉलिनेशन करवाना चाह रहे हैं, ठीक है। तो हम क्रॉस पॉलिनेशन करवाना चाह रहे हैं ऐसे फ्लावर में जो फ्लावर खुद से सेल्फ पॉलिनेशन कर लेता है, वो किसी का इंतजार नहीं करता। फिर कहता है कि would is emasculation be needed in a cucurbit plant. अब दूसरा सवाल इसमें क्या आ रहा है, क्या कुकुरबिट प्लांट में इमेस्क्यूलेशन जरूरी है? हमें बताना है, give reason for your answer, और हमें अपने आंसर के लिए कुछ रीजंस देने हैं। इतनी बातें समझ में आ गई। अब देखो हम क्या करते हैं, इसको इरेज हम कर रहे हैं, ठीक है। इसको आप चाहो तो फिलहाल स्क्रीनशॉट निकाल लो, फिर हम आगे और भी चीजें यहां पर लिखने वाले हैं। अब देखिए क्या होती है कहानी। क्रॉस पॉलिनेशन करवाना है, लेकिन यहां पर क्या है, ये वाला जो फ्लावर है, ये वाले फ्लावर में क्या है, ये वाले फ्लावर में मेल पार्ट भी है और ये वाले फ्लावर में फीमेल पार्ट भी है। और ये कुछ इस तरीके से डेवलप करते हैं कि दोनों की मैच्योरिटी सेम टाइम पे होती है और दोनों का अरेंजमेंट इस तरीके से होता है कि वो इजीली, वो इजीली सेल्फ पॉलिनेशन करवा लेते हैं, ठीक है।
तो हमें सेल्फ पॉलिनेशन नहीं चाहिए, हमें चाहिए क्रॉस पॉलिनेशन। तो इसके लिए हम ऐसा करेंगे कि ये मेल जब तक ये फीमेल पे पॉलिनेट होता है, जब तक एंथर वहां पहुंचे उससे पहले अगर हम इसे काट करके अगर हटा लें तो यहां पर ये फिर सेल्फ पॉलिनेशन नहीं कर पाएगा। और दूसरी चीज यहां पर ये होगा, and this process is known as emasculation, and this process is known as emasculation, removal of anther. और साथ साथ इस फीमेल में हम क्या करें, बैगिंग कर दें। बैगिंग के मदद से क्या होगा, यहां पर अनवांटेड पॉलन आकर के फॉल नहीं करेगा। जब इस फीमेल वाले पार्ट को इसका, इसका गैमेट नहीं मिलेगा, अब खुद का मेल गैमेट नहीं मिलेगा, तो ये कोशिश में रहेगा कि इसे किसी बाहरी से अगर मिल जाए तो फिर ये पॉलिनेशन करवा ले। तो वो बाहरी एंथर भी आकर के वहां पे लैंड ना करे, इसके लिए हमने बैगिंग कर दिया। तो वही कहता है कि पहले तो सबसे पहले पेरेंट्स जो हमें चाहिए, the selection of parents with desire character, हम उसको चुनेंगे। After that protection of stigma from contamination, unwanted pollen grains by emasculation and bagging. Emasculation करेंगे, बैगिंग टेक्निक करेंगे। और कुकुरबिट प्लांट की अगर हम बात करें तो ये चूंकि मोनोशियस है, that is it is bisexual, तो इसके पास both male and female flowers हैं। तो इसके पास मेल फ्लावर भी है और फीमेल फ्लावर भी है। तो इसमें क्या होगा कि यहां पर सर बार बार हमें इस वाले केस में क्या है कि सेल्फ पॉलिनेशन हमें देखने को मिलता रहेगा। ठीक है, यहां पर हमें सेल्फ पॉलिनेशन देखने को मिलेगा। तो इसलिए क्या करते हैं हम कि there is a possibility of being self pollination, self pollinated, hence emasculation needed. इसलिए हम इमेस्क्यूलेशन कर करके मेल पार्ट को हम वहां से कट करके हटा देते हैं और फिर ये उसके बाद सेल्फ पॉलिनेशन नहीं कर पाता। इसको आप नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर चलेंगे हम अपने क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर पे आ जाते हैं। Question number four, question number four हमारे सामने आ चुका है और एक बार देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर फोर हमसे पूछ क्या रहा है एक्चुअली। तो कहता है कि person has to perform crosses. एक कोई बंदा है जिसे कुछ क्रॉसेस करने हैं for the purpose of studying inheritance. अब उसे Inheritance करना है कि Inheritance की स्टडी के लिए उसे क्रॉस करना है। मतलब मान करके ऐसा चलो कि जो काम मेंडल ने किया था वही काम ये बंदा करना चाह रहा है। For studying inheritance of few traits and traits या फिर कैरेक्टर्स। कहता है कि what should be the criteria for selecting the organism. तो उस ऑर्गेनिज्म को, ये कौन से ऑर्गेनिज्म को सेलेक्ट करे जिसके बाद इसका जो ये स्टडी करने का जो पर्पस है वो पूरी तरीके से सफल हो सके। तो इसके लिए हम याद करते हैं कि मेंडल ने पाइसम सटाइवम को चुना था और मेंडल के पाइसम सटाइवम के चुनने के पीछे का रीजन ये था कि पाइसम सटाइवम जो था उसमें मेल एंड फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट्स थे। मेंडल ने पाइसम सटाइवम को इसलिए चुना था कि उसका शॉर्टर लाइफ स्पैन था। इसका मतलब कि जनरेशन और जनरेशन फिर उसके बाद नेक्स्ट जनरेशन बहुत जल्दी जल्दी मिल सके।
मेंडल ने पाइसम सटाइवम को इसलिए चुना था कि उसमें इजीली ऑब्जर्वेबल कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स देखने को मिल रहे थे, जिसे हम इजीली स्टडी कर सकते थे। तो ये कुछ रीजंस हैं जिसके कारण मेंडल ने पाइसम सटाइवम को चुना। अब कोई बंदा है जो चाह रहा है कि वो इस इनहेरिटेंस के ऊपर दोबारा स्टडी करे, ट्रेट्स कैरेक्टर को वो जानना चाह रहा है, उसके लिए उसे किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म को चुनना है, तो ये सारी चीजें उसे ध्यान में रखनी होंगी। अब आ जाते हैं, कहता है criteria for selecting the organism are, कुछ क्राइटेरिया है हमारे पास। एक तो कह सकते हैं हम कि shorter life span. Shorter life span होने से क्या फायदा मिलेगा कि हमें बहुत सारी generations, that is the multiple generations हमें देखने को मिल जाएंगे। Multiple generations in few months, few months या फिर ईयर्स, कुछ ही महीनों या साल में हमें बहुत सारे जनरेशंस देखने को मिल जाएंगे। फिर कहता है कि to produce large number of progeny, ऐसा जो बहुत सारे प्रोजेनी को प्रोड्यूस कर सके। ऐसा नहीं कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को ले लिया जो एक ही बच्चे को जन्म दे रहा है, तो फिर क्या होगा कि उसमें स्टडी करना पॉसिबल नहीं है, कि क्योंकि वहां पर बहुत ही लिमिटेड, लिमिटेड चीजें हमें मिलेंगी, लिमिटेड टाइप ऑफ स्टडी हो सकेगा। अगर बहुत सारे प्रोजेनी को ये प्रोड्यूस कर रहा है, फॉर एग्जांपल एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इतना अगर उसने कर दिया, तो इसे कुछ अपने कैरेक्टरिस्टिक, इसके कुछ अपने कैरेक्टरिस्टिक, इसके कुछ अपने, इसके कुछ अपने, इसके कुछ अपने, इसके कुछ अपने, इसके कुछ अपने और इसके कुछ अपने, तो यहां पर बहुत सारे हैं। और फिर ये देखेगा कि ये वाला जो था वो इससे मैच कर रहा है, इसका कुछ इससे मैच कर रहा है, इसका कुछ इससे मैच कर रहा है, इसका कुछ इससे मैच कर रहा है, तो बहुत सारी चीजें होंगी, बहुत सारे प्रोजेनी होंगे, तो फिर यहां पर स्टडी करना ज्यादा आसान होगा और हम एक्यूरेट रिजल्ट की तरफ बढ़ सकते हैं। Clear differentiation of sexes and traits, तो क्लियर डिफरेंशिएशन होना चाहिए सेक्स और ट्रेट्स का। Many type of hereditary variation, तो बहुत तरीके का हेरिडेटरी वेरिएशन, ये सारी चीजें अगर दिखती हैं तो हम उसमें किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म में, तो उस लिविंग ऑर्गेनिज्म को चुनना काफी ज्यादा सही माना जाता है, क्योंकि उसमें फिर जो हमें जो रिजल्ट जो हमें चाहिए, जो फाइनली हमें जो मुद्दा है हमारा कि हमें जो कुछ ट्रेट्स और कैरेक्टर को स्टडी करना है, वो उस मुद्दे को कंप्लीट करना है। दैट इज वाई हमें ऐसे प्लांट्स या फिर ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म को चुनने की जरूरत होती है। इसको आप नोट करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलेंगे अपने क्वेश्चन नंबर फाइव के तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे सामने आ चुका है और कुछ ये पेडिग्री एनालिसिस जैसा ये डायग्राम देखने को मिल रहा है। तो पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं। क्वेश्चन कहता है कि the pedigree chart given below shows a particular trait which is absent in parent.
तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर एक पेडिग्री चार्ट दे रखा है और कह रहा है कि ये, ये शो कर रहा है कि that particular trait which is absent in parent, कुछ तो यहाँ पर है जो पेरेंट्स में एब्सेंट है और वो ये वाली चीज है और ये वाली चीज है। हम जानते हैं कि इसका मतलब है कि this one will be the male और इसका मतलब ये है कि ये हो जाएँगी फीमेल्स, ये हो जाएँगे उनके ऑफ स्प्रिंग्स। ये नंबर वन मतलब उम्र में सबसे बड़ा, सबसे पहले आया, ये दूसरे नंबर पे, ये तीसरे नंबर पे, ये चौथे नंबर पे और ये पाँचवें नंबर पे। ये बात करें तो ये मेल है, इसकी बात करें, सॉरी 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 सॉरी, ये फीमेल है। अगर इसकी बात करें तो ये इन्फेक्टेड मेल है, ये नॉर्मल मेल है, ये इन्फेक्टेड फीमेल है और ये नॉर्मल मेल है। ठीक है, ये कहानी हो गई। अब आगे चलते हैं। कहता है कि which is absent in parent but present in next generation, मतलब कहने का है नेक्स्ट जेने रे टी आई ओ एन, ठीक है, T I O N in next generation. ठीक है, कह रहा है कि बच्चों में तो मौजूद है लेकिन पेरेंट्स में एब्सेंट है। फिर कहता है कि draw your conclusion on the basis of pedigree, तो अपने इस पेडिग्री को के बारे में अपना कंक्लूजन दो, इस पेडिग्री को देखो, जानो, समझो, फिर इसके ऊपर अपना एनालिसिस दो कि भाई कौन सी चीजें हैं, क्या हो रही हैं, कैसे हो रही हैं। तो हमने देख लिया कि यहाँ पर मेल है, फीमेल है। फिर हम जानते हैं, सोचेंगे समझेंगे कि सोचेंगे समझेंगे कि अगर ये मेल है तो इसके अंदर कुछ तो कैरेक्टर रहा होगा, ठीक है। फिर फिर यहाँ पर फीमेल है तो इसके अंदर कुछ कैरेक्टर रहा होगा। अगर इसके कोई ऑफस्प्रिंग्स हैं, अगर इसके कोई ऑफस्प्रिंग्स हैं तो ये मदर और फादर के कैरेक्टर ही उसमें ट्रांसफर हुए होंगे। चलिए ठीक है, ये भी मान लिया, ये भी मान लिया। और मुद्दा यहाँ पर ये है कि सर देखने को मिल रहा है ये इन्फेक्टेड हैं लेकिन ये इन्फेक्टेड नहीं है, ये इन्फेक्टेड नहीं है। इसको एक एग्जाम्पल के रूप में समझने की कोशिश करते हैं, शायद वहाँ से समझ में आ जाए। फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन हमने एमसीक्यूज में अपने सॉल्व किया था, उसमें हमने देखा था कि बच्चे की ब्लड ग्रुप ओ है, दैट इज स्मॉल आई और स्मॉल आई, ये वाला केस होगा। साथ में हमने देखा था कि जो ये ऑफ, ये कौन है, ये बेबी है, ठीक है। साथ में यहाँ पर हमें एक मदर देखने को मिला था, मदर के साथ साथ यहाँ पर हमें फादर भी देखने को मिला था, ठीक है, mother as well as father. Mother की बात की जाए तो ब्लड ग्रुप उनका ए था और फादर का ब्लड ग्रुप बी था, ठीक है। तो यहाँ पर फिर सोच में आया कि हो सकता है कि बच्चे का ब्लड ग्रुप ए हो जाता, बी हो जाता या फिर ए बी हो जाता, कुछ ऐसा हो जाता, लेकिन बच्चे का blood group O, blood group O था। तो हमें पता चला था कि सर इसमें क्या है ना कि आई ए और स्मॉल आई है और यहाँ पर क्या है कि आई बी और स्मॉल आई है। तो यहाँ पर क्या है ना कि ये स्मॉल आई और स्मॉल आई हैं लेकिन अपना असर नहीं दिखा रहे हैं, लेकिन ये जब अपने नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर हुए तो इनने अपना असर दिखाया, मतलब ये जो है वो कुछ रिसेसिव फॉर्म में यहाँ पर बैठे थे, लेकिन जब ये नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर हुए तो इसने अपना असर दिखाया और ब्लड ग्रुप जो है वो बी हो गया था।
समझने के लिए ये बताया गया, ठीक है। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि मदर एंड फादर में ये चीज नहीं है, लेकिन इस ऑफस्प्रिंग में देखने को मिल रहा है। तो हम कह सकते हैं कि इनमें वो है लेकिन वो रिसेसिव फॉर्म में बैठा है। कहने का मतलब है कि ये नॉर्मल तो है, ये नॉर्मल तो है, नॉर्मल बट कैरियर हम इन्हें कहेंगे। ये नॉर्मल है लेकिन ये कैरियर है, ठीक है। तो ये वाली चीजें हैं यहां पर, ये दोनों के साथ वही केस है। अब आते हैं अपने आंसर पे, तो कह रहा है कि based on the pedigree both the parents are carrier among the offsprings of a few shows the trait which is which is indifferent of sex, the other one may either normal और कैरियर। अब कहने का मतलब ये है, साथ साथ एक तो चीजें होगी पेरेंट्स के बारे में कि हम कंफर्म हो चुके हैं कि वो कैरियर है। साथ साथ यहां पर क्या कह रहा है कि ये दोनों जो हैं, ये दोनों जो हैं तो ये तो इन्फेक्टेड हो गए। अब बच रहा है offspring number one, offspring number three और ऑफस्प्रिंग नंबर फाइव। तो हम यहां से ये भी कह सकते हैं कि एक, तीन और पांच जो है ये नॉर्मल भी हो सकते हैं या फिर ये भी कैरियर वाले हो सकते हैं। हो सकता है कि एक में, तीन में या फिर पांच में, इन तीनों में भी male and female in parents के जैसा बाहर से देखने को मिल रहा है, तो हो सकता है या तो ये नॉर्मल हो या फिर ये भी कैरियर हो सकते हैं इसके। तो बहुत ही आसान वाली चीज है, इसको भी आप नोट करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर चलते हैं हम आगे अपने नेक्स्ट जनरेशन में, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स पे हम आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे क्या कह रहा है, एक नजर डालेंगे जरा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे कहता है कि in order to obtain F one generation Mendel pollinated a pure breeding tall plant with pure breeding dwarf plant. मतलब मेंडल ने क्या किया, तो मेंडल ने कैपिटल टी कैपिटल टी को क्रॉस करवा दिया स्मॉल टी और स्मॉल टी के साथ, ये किया। But for getting F two generation, और इसके बाद इनको कुछ ऐसा मिला था, इनको मिला था कैपिटल टी स्मॉल टी, ऐसा कुछ इनको देखने को मिला था। अगर हम इसको ऐसे ना लिख करके, अगर हम इसे अगर हम इसे ऐसे ना लिख करके अगर पनेट स्क्वायर पे लिखे तो ज्यादा मजा आएगा देखने में, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा एक्यूरेट देता है हमें रिजल्ट। तो capital T small T, capital T small T, capital T small T, capital T small T. Result में देखने को मिला कि टॉल जो थे वो पूरे के पूरे चार हो गए और ड्वार्फ की कहानी जो थी, ड्वार्फ की कहानी जीरो हो गई। मेंडल शॉक थे कि मेरे, मैंने तो पेरेंट्स में एक टॉल लिया और एक ड्वार्फ लिया, तो किसी ना किसी को तो ड्वार्फ होना चाहिए था, क्या ये ड्वार्फ प्लांट गायब हो गया, ये गया तो गया कहां? इस तरीके की चीजें मेंडल के दिमाग में आना शुरू हुआ।
इसके बाद मेंडल ने क्या किया कि but for getting the F two generation, लेकिन एफ टू जनरेशन को लेने के लिए, सो ये कौन थे, ये पेरेंट्स थे, ये पेरेंट्स थे, लेकिन और ये कौन थे, तो ये एफ वन थे। लेकिन जब मेंडल को एफ टू चाहिए था, मेंडल को एफ टू चाहिए था, तो उनने क्या किया, he simply self pollinated tall F one plants. तो इनने इसके बीच में सेल्फ पॉलिनेशन करवा दिया, मतलब कैपिटल टी को cross, capital T small T को इस तरीके से क्रॉस करवा दिया। अब इसके बाद क्रॉस के बाद नतीजा क्या हुआ, क्रॉस के बाद नतीजा ये हुआ, क्रॉस के बाद नतीजा ये देखने को मिला कि capital T small T and capital T small T. तो यहाँ पे कैपिटल टी कैपिटल टी और ये कैपिटल टी कैपिटल टी बता रहा है कि ये टॉल हो जाएगा। In this case capital T small T and capital T small T, तो कैपिटल टी स्मॉल टी की संख्या दो है और ये भी टॉल है, लेकिन साथ में यहां पर स्मॉल टी स्मॉल टी भी देखने को मिला जो एक है और है ये ड्वार्फ। तो यहां से मेंडल को वापस एक ड्वार्फ प्लांट देखने को मिल गया। तो यहां से मेंडल ने एक ड्वार्फ प्लांट प्राप्त किया। तो वही कह रहा है कि genotype of 50% of the offspring would resemble one parent and the rest of the other parent. All the F1 offspring of the crosses are heterozygous, so allowing self-pollination is sufficient to raise F2 offsprings. Only self-pollination of the heterozygotes can result in all possible recombinations of characters in progeny as mating is random. तो ये कहानी थी और ऐसा इनने इसलिए किया क्योंकि यही वो रास्ता था जिसके बाद इनको वो चीज़ मिला जिसकी इन्हें तलाश थी कि कहाँ गया वो ड्वार्फ प्लांट जो मैंने पेरेंट के रूप में भी लिया था। तो ये बहुत ही आसान सी चीज़ है, इसको भी आप नोट करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा गया है। तो आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ, इसको करते हैं इरेज। तो क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे सामने आ चुका है, बहुत ही छोटा सा देखने में लग रहा है, क्या ये सच में छोटा है? तो सच में ये छोटा है क्या? तो कह रहा है कि genes genes contain the information that is required to express a particular trait. कह रहा है कि gene contain the information, gene वो इंफॉर्मेशन कैरी कर रहा है जो रिक्वायर्ड है किसी भी पर्टिकुलर ट्रेट के लिए, इसको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो हम जानते हैं कि ऐसी चीजें होती हैं, बस इसे एक्सप्लेन करना है। तो क्या हम कहेंगे, तो कहेंगे कि the gene present in an organism, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो जीन प्रेजेंट है, show a particular trait by way of forming certain product. For example, कुछ प्रोडक्ट बनाएगा, किसी की आंखें काली हैं, किसी का ब्राउन है, बहुत ही रेयर केस में हमें ग्रीन एंड ब्लू भी देखने को मिलता है। ब्राउन है, ब्लैक है, ये सारे कलर्स हैं, तो ये किसमें कौन सा कलर होगा इसके लिए कुछ तो बन रहा होगा जिसके कारण से उसके आई का कलर चेंज हो गया।
किसी किसी के हेयर की बात करें तो ब्लैक है, किसी के हेयर की बात करें तो ब्राउन है, किसी के हेयर की बात करें तो वो डार्क ब्राउन है, किसी के हेयर की बात करें तो हल्का ग्रे कलर का है। ऐसा क्यों है कि ये कलर चेंजिंग हमें देखने को मिला? मतलब कुछ तो ऐसा प्रोडक्ट बन रहा होगा जो उस कलर को कोड कर रहा होगा, जिसके कारण उसके हेयर का कलर अलग है। तो वही चीज कह रहा है कि the gene present in an organism show a particular trait by way of forming certain product. This is facilitated by the process of transcription and translation. और ये चीज क्या है हम सेंट्रल डॉगमा में देखेंगे। फिलहाल वो चीजें बात की हैं, लेकिन फिलहाल यहां पर जानो, and this is facilitated by the process of transcription and translation. Gene जो है ये एमआरएनए में बदल रहा है, यहां से कुछ प्रोटीन एंड एंजाइम्स बदल रहे हैं, प्रोटीन कुछ ट्रेट शो कर रहा है, इस एंजाइम से कुछ सबस्ट्रेट बन रहे हैं, फिर प्रोडक्ट बन रहे हैं और फिर इसके बाद ये कुछ ट्रेट शो कर रहे हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर कुछ प्रोडक्ट्स बन रहे होते हैं, उसके बाद वो ट्रेट शो होता है। वही चीज कह रहा है कि जीन जो है कुछ इंफॉर्मेशन कैरी करता है, उस इंफॉर्मेशन को फिर क्या होता है कि उस इंफॉर्मेशन के बाद चीजें आगे बढ़ती है, कुछ प्रोडक्ट्स बनते हैं और फिर उसके बाद उसके अकॉर्डिंगली उस किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में वो कैरेक्टर जो है वो हमें दिख रहा होता है। ठीक है, आगे बढ़े अपने क्वेश्चन नंबर एट की तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा गया है। अगर किसी तरीके की चिंता है, मन में डाउट्स हैं तो आप क्लियर कर सकते हैं। आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर एट की तरफ और इधर हमसे कहता है कि how are alleles of a particular gene differ from each other. कह रहा है कि how are allele of a particular gene, किसी पर्टिकुलर जीन के एलील्स जो हैं वो एक दूसरे से अलग कैसे हैं, और हमें बताना है एक्सप्लेन इट्स सिग्निफिकेंस। इसके सिग्निफिकेंस के ऊपर भी थोड़ा सा जिक्र हम करेंगे। तो क्वेश्चन है हमारा कि आ, किसी भी जीन के एलील्स जो हैं वो अलग अलग कैसे हैं। अब इसको ऐसे समझते हैं, फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं, आ, हम बात करते हैं प्लांट के हाइट की, ठीक है, प्लांट के हाइट की बात करते हैं, ठीक है। प्लांट के हाइट की बात करें तो प्लांट के हाइट की बात करें तो या तो प्लांट टॉल है या फिर प्लांट क्या है, ड्वार्फ है, ठीक है। हमारे लिए दो केस से टॉल के लिए हमने कैपिटल टी है इसके पास और ड्वार्फनेस के लिए स्मॉल टी है आपके पास, इसके लिए आपके पास स्मॉल टी है, ठीक है, इसके लिए स्मॉल टी है। तो कैपिटल टी होना बता रहा है कि वो टॉल होना है और स्मॉल टी बता रहा है कि उसको ड्वार्फ होना है। अगर इसके शेप की बात करें, सीड के शेप की अगर हम बात कर लें तो सीड के शेप से भी हमें समझ जाना चाहिए कि यहाँ पर बात हो रहा है अगर वो राउंड है तो इसके लिए यहाँ पर कैपिटल आर है, और अगर यहाँ पर वो रिंकल्ड है तो रिंकल्ड होने के लिए इसके पास क्या है, स्मॉल are है।
तो कहता है कि alleles are polymorphs that differ in their nucleotide sequence, उनके न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस में कुछ चेंज होते हैं, resulting in the contrasting phenotype expression. Alleles are the alternative form of some genes. For example, gene of gene for height have two alleles, इसके लिए दो एलील्स हैं, एक टॉलनेस का है जिसे हम कैपिटल टी से समझ सकते हैं, एक ड्वार्फनेस का है जिसे हम स्मॉल टी से समझ सकते हैं। सेम फॉर द सीड के शेप एंड अदर कैरेक्टर्स, सभी कैरेक्टर्स के लिए कुछ ऐसी ही बातें होती हैं। अगर हम इसके सिग्निफिकेंस की बात करें तो कहता है कि character may have two or more contrasting phenotypic expression thus resulting in variation in the population. और दूसरा कह रहा है कि these are used in the studies of inheritance and in understanding their behaviour. तो हम बिल्कुल इसको, बिल्कुल ये चीजें हैं कि इसको Inheritance में, अ, स्टडी के लिए इसको यूज किया जाता है। अगर ये चीजें अगर मेंडल ने नहीं ली होती तो इमेजिन करो किस तरीके से वो अपनी चीजों को समझाते, वो किस तरीके से फिर अपना ये जो लॉज थे जिसे हम अभी पढ़ रहे हैं उसे वो किस तरीके से समझा रहे होते, तो चीजें काफी मुश्किल होती। तो ये सारी चीजों में ये हेल्प कर रहा होता है। तो ये रहा इसका आंसर, इसको भी आप नोट करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ आते हैं और क्वेश्चन नंबर 9 को एक बार देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 9 हमारे सामने है, दैट इज कि इन ए मोनोहाइब्रिड क्रॉस बात की जा रही है मोनोहाइब्रिड क्रॉस की, मतलब Inheritance ऑफ वन जीन की कहानी यहां पर देखने को मिलेगी। कहता है कि the monohybrid cross of a plant with a red and white flower plant, मतलब दो फ्लावर है, एक रेड है, एक रेड है और एक क्या है, क्रॉस हो रहा है ये व्हाइट के साथ। फिर कहता है कि Mendel got only red flowered plant, तो मेंडल को रेड मिला तो रेड के लिए कैपिटल आर कैपिटल आर और व्हाइट के लिए स्मॉल आर स्मॉल आर कुछ ऐसा। इनके बीच क्रॉस हुआ तो क्रॉस होने के बाद हमें मिला small R small R capital R capital R. तो बेशक हमें इस तरीके से हमें क्या देखने को मिल गया, हमें देखने को मिल गया चार रेड प्लांट्स, ठीक है। फिर कह रहा है कि on self pollinating this F one plants, इसके बाद मेंडल ने इसको सेल्फ पॉलिनेट किया, that is this is crossed with this, draw this on Punnett square. यहां पर अगर हम इस तरीके से अगर हम लिख रहे हैं तो यहां पर आर आर आ गया, यहां पे, यहां पर आ गया आर और स्मॉल आर, यहां पर आ जाता है capital R small R small R small R. तो यहां पर एक हमें व्हाइट देखने को बिल्कुल मिलेगा और स्टिल हमें थ्री क्या देखने को मिलेंगे, रेड, ठीक है। तो ये चीजें हैं। तो फिर कहता है self pollinating these F one plants got both red and white flower plants in three is to one ratio. तो बिल्कुल यहाँ पर रेड तीन है और वो ये है, तो हमें रेशियो यहाँ पर थ्री इज टू वन का मिल गया। फिर कहता है कि explain the basis of using R R and R R symbols to present the genotype of the plants of a parental generation. अब हमें ये बताना है, एक्सप्लेन करना है कि वो basis of using capital R capital R और स्मॉल आर स्मॉल आर सिंबल्स को हमने क्यों यूज किया है जीनोटाइप बताने के लिए किसी भी प्लांट का, तो हमें यही बताना है। तो कह रहा है कि crossing of red and white flower, only red flower appeared in the F1 generation but in white again appeared in the F2 generation, which is raised out of the F1 individuals only. अब हम बता देते हैं इसमें कि हमने इसे क्यों चुना है। तो हमें बताना था कि रेड है तो ये रेड क्यों है, तो रेड ये क्यों है, रेड के लिए हमने इसको ले लिया कैपिटल आर कैपिटल आर को, और व्हाइट के लिए स्मॉल आर स्मॉल आर को चुन लिया गया। कैपिटल आर कैपिटल आर, इसको कैपिटल आर लिखने का हमारा मकसद ये था जस्ट बिकॉज कि this was the dominant character, और इसको हमने स्मॉल से इसलिए रिप्रेजेंट किया क्योंकि ये रिसेसिव कैरेक्टर था, रिसेसिव था ये। इन दोनों को फिर हमने इस तरीके से कैपिटल आर के बाद हमने यहां पर दो आर की जगह एक आर इसलिए लिया जस्ट बिकॉज कि ये गेमेट है, और गेमेट में हम जानते हैं कि चीजें क्या हो जाती हैं, टू एन से निकलती हैं और एन में टूट जाती हैं। तो बेशक अगर ये टू आर था, कहने का मतलब है कि आर और आर था, तो ये जाएगा अगर गैमेट बन के तो यहाँ पर आर ही देखने को मिलेगा। सेम कि स्मॉल आर स्मॉल आर था तो यहाँ पर स्मॉल आर देखने को मिलेगा। दैट इज वाई हमने इस तरीके से यूज किया ताकि हम रेड और व्हाइट दोनों को अच्छे तरीके से स्टडी कर सके, उसे परफेक्ट सिंबल हम दे सके। तो दैट इज वाई हमने इसे यूज किया। ठीक है, इसको नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। इसको नोट करिए फिर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और आगे हमारे पास आगे ये भी कहता है कि Mendel reasoned that there is a factor of each and every character, हर एक कैरेक्टर का कुछ अपना फैक्टर होता है। फिर इसी में कहता है कि accordingly there has to be one factor R, ठीक है, there has to be one factor R. तो ये वाली जो चीजें थी यहाँ पर, ये वाली जो चीजें थी जो अभी हमने डिस्कस किया था कि अगर हमने जो डिस्कस किया था अभी कि कह रहा है कि reason that there is a factor of each and every character, accordingly there has to be one factor capital R for red flower and other small R for white flower. वही चीजें भी हमने डिस्कस किया। फिर कहता है कि in case of an organism possesses only one copy of the gene then the possibility of reappearance of white flower in the F2 generation of the given cross is not there. तो यहां पर also the ratio three is to one of the red and white flower indicates that the each organism must possesses two copies of the particular gene. तो सिंगल आर का होना गैमेट का दिखा रहा है, सिंगल आर का होना गैमेट का दिखा रहा है, और यहाँ पर अगर ये कैपिटल आर कैपिटल आर है या कैपिटल आर स्मॉल आर है या फिर स्मॉल आर स्मॉल आर है, ये फिर बता रहा है कि ये ऑफ स्प्रिंग बन करके तैयार हो चुके हैं। ठीक है, इसको भी नोट करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो, आपके आसानी के लिए इसको क्लियर कर दिया जाए। तो फिर आगे आप इसको नोट कर सकते हो। फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि वहां पर हमसे क्या पूछा गया है।
आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। दसवां सवाल हमारे सामने आ चुका है और दसवां सवाल हमसे क्या कहता है, एक नजर डालते हैं। तो दसवां सवाल हमसे ये कहता है कि for the expression of traits, for the expression of traits, for the expression of traits, gene provide only the potentially and the environment provides the opportunity. Comment on the veracity of the statement. इसके कहने का मतलब ये है, अभी तक हमने ये चीज पढ़ा है, दो टर्म पढ़ा था, that is the genotype, that is the genotype, और एक हमने पढ़ा था फिनोटाइप के बारे में, ठीक है। जीनोटाइप कहने का मतलब यह है कि इनर जेनेटिक मेकअप जिसे हम देख नहीं सकते, लेकिन इसी के कारण से जिस किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का फिनोटाइप जो है वो डिपेंड करता है। कहने का मतलब है, कहने का मतलब ये है कि अगर ये genotype capital T capital T है तो हमें पता चलेगा कि ये जो है ना, ये जो है ये टॉल होने वाले हैं। अगर genotype capital T capital T से अगर बदल के स्मॉल टी स्मॉल टी हम कर दे तो प्लांट का जो ये हाइट है ये भी यहां से अगर हम इसे ऐसे कर दे तो ये भी यहां से जो है ना इस तरीके से हो जाएगा, ड्वार्फ में चेंज हो जाएगा। मतलब कि जिसका जैसा जीनोटाइप रहेगा उसका वैसा फिनोटाइप रहेगा। तो कहने का मतलब ये है कि हमने ये चीज पढ़ा था कि किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का जो फिनोटाइप है वो उसके जीनोटाइप पर डिपेंड करता है। लेकिन यहां पर कहता है कि for the expression of trait gene provide only the potentially, मतलब ये जीन जो जीनोटाइप वाला कहानी है ये क्या कर रहा है, ये पोटेंशियली, पोटेंशियली ये सपोर्ट कर रहा है। लेकिन फिर कहता है कि एनवायरनमेंट भी रिस्पॉन्सिबल है किसी के फिनोटाइप के लिए, मतलब जिस एनवायरनमेंट में कुछ जो लिविंग ऑर्गेनिज्म रहता है वो एनवायरनमेंट भी उसके फिनोटाइप पे असर डालता है, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि अगर किसी का प्लांट का जो हाइट है अगर वो शॉर्ट रह गया लेकिन उसके अंदर कैपिटल टी कैपिटल टी है तो इसमें एनवायरनमेंट का कोई रोल है। तो मतलब कुल मिला के ये कहना चाह रहा है कि ये जो फिनोटाइप है this is equals to genotype plus environment, this is equals to genotype plus environment. हम ऐसा नहीं कह सकते कि अकेला जो ये है, अकेला जो जीनोटाइप है that is responsible for phenotype, ऐसी चीजें बिल्कुल भी नहीं है। यहां पर इसका कहने का मतलब है कि जीनोटाइप और एनवायरनमेंट दोनों मिलकर के किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का फिनोटाइप को डिसाइड करते हैं। अब इसको कैसे समझे सर, कैसे समझे, ऐसा हम क्यों कह सकते हैं? तो ऐसा कह सकते हैं कि ऐसे समझो, ऐसे समझो कि बहुत ही हाई क्वालिटी का सीड खरीद के कोई फार्मर ला रहा है, वो जान रहा है कि इस फ्लावर, इस वाले सीड से ये जो हमें प्लांट मिलने वाला है, ये प्लांट जो है वो बहुत, बहुत ज्यादा टॉल होगा, या फिर हो सकता है कि इस प्लांट से जो, अ, हमें फाइनल प्रोडक्ट्स हमें मिलने वाले हैं, जो भी अनाज वो उगाने वाला है वो काफी ज्यादा होगा।
लेकिन यहाँ पर क्या करता है, उसने दो प्लॉट सेलेक्ट किए। फॉर एग्जाम्पल उसने दो प्लॉट सेलेक्ट किए, उस फार्मर के पास दो प्लॉट्स हैं, दो प्लॉट्स हैं। एक प्लॉट जो है उसके बगल से नदी गुजरती है। नदी फॉर एग्जाम्पल नदी हो सकता है कि मान लो 100 मीटर का डिस्टेंस है, मतलब इसके इस प्लॉट, ऐसे अगर नहीं समझ में आ रहा तो ऐसे अगर दो प्लॉट्स हैं उसके पास, और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इसके बीच में क्या है, 100 मीटर्स का, 100 मीटर्स का डिफरेंस है। और एक प्लॉट यहाँ पर है, और इस प्लॉट की बात करें तो इससे क्या है, इसका यहाँ पर 2 किलोमीटर का डिस्टेंस है, ठीक है। तो जो नेचर ऑफ सॉइल की बात की जाए इसका अलग हो जाएगा और इसका अलग हो जाएगा। नेचर ऑफ सॉइल इस वाले प्लॉट का, प्लॉट ए और प्लॉट बी की बात करें तो प्लॉट बी जो है उसके सॉइल का नेचर और सॉइल ए, प्लॉट ए के सॉइल का नेचर, इसमें कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। सो, जिस तरीके का उसे फाइनल प्रोडक्ट यहां मिलेगा वैसा यहां नहीं मिलेगा, और जैसा यहां मिलेगा वैसा यहां नहीं मिलेगा। तो ये चेंज देखने को मिला। तो यहां पर इन, सिर्फ सीड के होने से फर्क नहीं पड़ रहा है, फर्क पड़ रहा है उसकी एनवायरनमेंट के कारण भी। कोई इंसान जो दिन रात एसी में बैठा हुआ है और एक ऐसा कोई वर्कर जो दिन रात फील्ड वर्क करता है, उसके स्किन के कलर में अगर चेंज आता है, अगर कोई है जो कोयले की फैक्ट्री में काम कर रहा है, उसके स्किन का कलर अगर धीरे धीरे डार्क होता जाता है, तो हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ इसका जीनोटाइप ही रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि वो जिस एनवायरनमेंट में रह रहा है उस एनवायरनमेंट के कारण भी उसके स्किन के कलर में चेंजेस आ रहे हैं। तो हम ये चीज़ कह सकते हैं कि एनवायरनमेंट और phenotype both are environment and genotype both are responsible for the phenotype of an organism. फिर कहता है कि obviously genes are not the only factor that determine phenotype, environment also plays an important role in the expression of traits. कहता है कि genes are actually quite active throughout the life, switching their expression and on and off in response to environment. मतलब ये दोनों फिर मिलते हैं और इस तरीके से ये चीजें हो रही होती हैं। समझ में आया? इसको आप नोट करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ की उधर हमसे क्या पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर 11 पे हम आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 हमसे क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर 11 कहता है कि A B D, capital A capital B capital D लिखा है, are three independently assorting genes. Independently assorting gene है, मतलब लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट में जो हमने देखा था हम उस चीज को यहां पर रिकॉल करने की कोशिश करते हैं। फिर कह रहा है कि with their recessive alleles A B D, मतलब एक है capital A capital B capital D और इसके रिसेसिव फॉर्म है capital small A small B और स्मॉल डी। ठीक है, ठीक है, मान लिया। फिर कह रहे हैं कि cross was made between individuals of A A, तो एक ऐसा इंडिविजुअल है, चूंकि ये पेयर में होते हैं तो ये ऐसा है capital A small A small B small B और कैपिटल डी कैपिटल डी। फिर कह रहा है genotype with A A B B D D, फिर है ए ए बी बी और डी डी। ठीक है, Find out the type of genotype of the offspring. तो हमें जीनोटाइप के बारे में पता करना है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इन दोनों के गेमेट्स को बना लेंगे। गेमेट्स बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हमें कौन-कौन से गेमेट्स मिल सकते हैं। तो पहला तो ये केस में हमें दिख रहा है कि कैपिटल ए जो है, कैपिटल ए जो है ये स्मॉल बी और कैपिटल डी के साथ जाकर के एक बना सकता है। दूसरे केस में ये स्मॉल ए जो है ये इस, ये इस वाले से बना सकता है। दो तरीके के गैमेट्स हमें यहाँ मिल जाएंगे। लेकिन अगर इसकी बात करें तो यहाँ पर हमेशा यही वाला गैमेट मिलेगा। अब क्या है, तो हमें बताना है find the, uh, type of genotype of the offspring. तो अब हम कुछ नहीं करेंगे, इन दोनों क्रॉस करवा देंगे। दैट इज कि A B D crossed with A B D is equals to capital A small A small B small B capital D small D, ठीक है। फिर है small A small B capital D cross with small A small B small D is equals to small A small A small B small B capital D small D. तो इस तरीके से मिल जाए। क्या यही है क्या, कैपिटल ए, अ, स्मॉल ए क्या है, small B small B capital D small D और small A small B small A small A small B small B capital D small D. तो ये वाली चीजें जो है वो हमें मिल जाएगी, काफी ज्यादा आसान है। ये जो क्या है, ये क्या है, तो ये गैमेट्स हैं, ठीक है, और ये दोनों क्या हैं, ये दोनों, ये दोनों ऑफ स्प्रिंग्स हैं, ठीक है, ये दोनों ऑफ स्प्रिंग्स हैं। और ये दोनों कौन है, तो ये दोनों जो है वो पेरेंट है, ठीक है, ये दोनों पेरेंट है। इसको भी आप नोट करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा जा रहा है हमारे इस 12 नंबर सवाल में। ये समझ में आ गया होगा आपको। तो आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 12 हमारे सामने आ चुका है और एक नजर डालते हैं कि क्वेश्चन नंबर 12 हमसे क्या पूछ रहा है। तो 12 नंबर सवाल हमसे कहता है कि इन आवर सोसाइटी, कह रहा है हमारे सोसाइटी की बात की जा रही है, women is often blamed for not bearing male child, do you think it is right, justify. आज भी हमारे सोसाइटी में ऐसा होता है कि फीमेल्स को ब्लेम किया जाता है कि तुमने लड़के को जन्म क्यों नहीं दिया। तो फीमेल्स को इस, इस चीज के लिए ब्लेम किया जाता है कई बार। तो हमें ये बताना है कि do you think is it right, तो ये हमें बताना है कि क्या ये सही है, सही है क्या ये जो होता है हमारे सोसाइटी में। तो हमारा आंसर होना चाहिए नहीं, ये बिल्कुल ही गलत है। गलत इसीलिए है कि अगर हम इंसानों की बात करें तो इंसानों की बात करें तो हम जानते हैं कि मेल्स के अंदर 22 पेयर प्लस एक्स वाई मौजूद होता है। ये कंडीशंस हैं मेल की, और फीमेल्स के अंदर अगर बात करें तो 22 पेयर प्लस एक्स एक्स मौजूद होता है।
तो मेल्स जो हैं वो 22 पेयर ऑटोसोम्स के, 22 पेयर जो है वो ऑटोसोम्स के, और यहां पर एक सेक्स क्रोमो, सेक्स क्रोमोसोम के रूप में एक्स और वाई लेके आते हैं। During the gamete formation in males के अंदर जो कहानी है वो 22 प्लस एक्स या फिर 22 प्लस वाई पे आकर के रुक जाती है। इनकी बात करें तो इस केस में 22 प्लस एक्स या फिर 22 प्लस एक्स पर आकर के रुक जाती है। फिर अगर हम बात करें कि मेल और फीमेल्स के गैमेट को मिलकर के जाइगोट बनाना है, मतलब एन और एन को मिलकर के यहां पर 2n बनाना है, तो इन दिस केस अगर हमारे पास मेल ने क्या किया, मेल ने अपने 22 प्लस एक्स को दिया और ये जो है अगर फ्यूज कर गया विद 22 प्लस एक्स, तो ये बना जाएगा 22 पेयर प्लस एक्स और एक्स। दूसरे केस में यहां पर क्या हो जाएगा कि अगर इस मेल के 22 प्लस वाई के साथ अगर फीमेल का 22 प्लस एक्स अगर फ्यूज करता है तो ये 22 पेयर प्लस एक्स वाई बनाएगा। तो ये क्लियर दर्शाता है कि फीमेल्स जो हैं हर बार वो एक ही तरीके की चीजें दे रही है, लेकिन मेल के chromosome that is X and Y के कारण ये डिसाइड किया जा रहा है कि इसे फीमेल होगा, आ, फीमेल होना चाहिए आने वाले बच्चे को या फिर मेल होना चाहिए। तो हर बार males are responsible for the sex determination of the baby in humans. That is why ये जो चीजें हो रही हैं कि फीमेल्स को ब्लेम किया जाता है कि वो मेल चाइल्ड को बियर नहीं कर रही हैं, so this is very wrong. Always यहाँ पर male parents are responsible for the sex determination of a baby. So इसको भी आप नोट करके इसका भी आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। और फिर हम चलेंगे अपने क्वेश्चन नंबर 13 के तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा जा रहा है। ठीक है, बहुत ही बेसिक सा चीज है, कई बार हमने इस टॉपिक को देख लिया। आगे चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 13 के तरफ कि उधर क्या पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 13 पे हम आते हैं, तो सवाल नंबर 13 कहता है कि discuss the genetic basis of wrinkled phenotype of a, uh, seed. Genetic basis of a wrinkled phenotype of a pea seed. तो पी के अगर सीड की अगर हम सर बात करें तो हमने देखा है कि दो तरीके के हमें सीड देखने को मिल रहे हैं, एक है जो राउंड है और एक जो है वो रिंकल्ड है। ठीक है, बेसिकली अगर हम बात करें तो राउंड जो है वो डोमिनेंट टाइप का है और रिंकल्ड जो है वो रिसेसिव टाइप के हैं। तो राउंड को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल आर कैपिटल आर से एंड रिंकल्ड को स्मॉल आर स्मॉल आर से। But in this case capital R अगर स्मॉल आर के साथ मिलता है तो भी कंडीशन हमें राउंड देखने को मिलती है। और हमें बताना है discuss the genetic basis of the phenotype. तो कहता है कि the genetic basis of a wrinkled phenotype of a pea seed is due to the small grain size. Small size उसका ग्रेन होता है, स्टार्च, स्टार्च जो होता है उसमें रिंकल्ड वाले में स्टार्च का जो मात्रा होता है, स्टार्च ये भी कम पाया जाता है तो साइज उसका छोटा हो जाता है, produce by double recessive allele, और उसको हम लोग स्मॉल आर स्मॉल आर से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, उसमें क्या है कि स्मॉल ग्रेन साइज है ड्यू टू द स्टार्च की कमी के कारण, और फिर उसको हम लोग स्मॉल आर स्मॉल आर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये कहानी है, बहुत ही छोटा, बहुत ही बेसिक। चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 14 के तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा जा रहा है। तो आगे बढ़ते हैं, गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं और आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 14 के तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 14 हमसे ये कहता है कि even if a character shows multiple allelism, कोई एक ऐसा कैरेक्टर है जो मल्टीपल एलालिज्म शो कर रहा है, तो मल्टीपल एलालिज्म के बारे में हमने एक बहुत ही बेहतरीन एग्जांपल पढ़ा था, that is the A B O blood grouping. कहने का मतलब है कि ब्लड ग्रुप हमें ए बी मिलेगा, ब्लड ग्रुप हमारे पास बी है, ब्लड ग्रुप हमारे पास ए बी है, या फिर ब्लड ग्रुप हमारे पास ओ है। ठीक है, an individual will only have two alleles for that character Y. Basically अगर हम बात करें तो अगर ए के लिए तो यहां पर इस तरीके का होता है आई ए आई ए या फिर आई ए स्मॉल आई। इस वाले केस में आई बी आई बी या फिर आई बी और स्मॉल आई। ए बी में हमेशा हमको कैपिटल ए और यहां पर बी मिलेगा, और ओ की बात करें तो स्मॉल आई और स्मॉल आई इस तरीके से मिल जाएगा। ठीक है, कह रहा है कि फिर भी इंडिविजुअल में मल्टीपल एलालिज्म होने के बावजूद जो एक इंडिविजुअल होता है उसमें सिर्फ दो एलील देखने को मिलता है, ऐसा क्यों होता है? सवाल है कि ऐसा क्यों होता है। तो इसके लिए बहुत ही प्यारा सा जवाब है कि despite of multiple allelism an individual will have only two alleles because an individual develops from a zygote. और यहां पर कहानी ये होती है कि एन और एन जो है ये फ्यूज करके सर बना देते हैं टू एन, यहां पर ये फ्यूज करके बना देते हैं टू एन, तो यहां पर इससे ज्यादा होने की कोई बात ही नहीं है। फिर कहता है कि which is the result of the sperm, that is का मेल का एन आ रहा है और एक फीमेल का एन आ रहा है, और ये फिर मिलके जो जाइगोट है वो टू एन बना रहा है। Sperm and eggs have the only one gene allele, इसके पास एक है और इसके पास एक है, तो इसके पास क्या हो गया, दो हो गया। कह रहा है कि zygote when becomes diploid the two alleles for the each trait, it is the maximum number of alleles of individual can have. Example ABO blood grouping example हमारे सामने है। अब इसमें कहानी क्या है कि अगर हम इसको इरेज करके समझने की कोशिश करें, फॉर एग्जाम्पल कि अगर फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात कर लेते हैं इस वाले की ए के लिए ही, तो ए के लिए अगर हमारे पास ब्लड ग्रुप ए के लिए हमारे पास दो केस थे, एक है हमारे पास आई ए आई ए या फिर हो जाए ये कैपिटल आई ए या फिर स्मॉल आई, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऐसा क्यों नहीं हुआ, ऐसा क्यों, ऐसा भी तो हो सकता है कि यहाँ पर एक दो तीन के अभी कुछ मिक्सर देखने को मिल सके, मतलब ऐसा भी हो जाए, क्या ऐसा हो सकता है कैपिटल ए कैपिटल ए और स्मॉल आई ये, ये इस तरीके से हो जाए। तो ऐसा नहीं होता है कि जस्ट बिकॉज की या तो मेल पेरेंट से हमारे सामने ये आ जाएगा या फिर मेल पेरेंट से स्मॉल आई आ जाएगा। फीमेल पेरेंट से भी सेम है, फीमेल पेरेंट से भी ये वाला चीज है या फिर ये आ रहा है। इन दोनों में से कोई एक ही को आना होगा, दो तो कहीं से नहीं आएगा। तो चूंकि दोनों में से एक आएगा, अगर मेल पेरेंट से अगर आ रहा है ये वाली कहानी और फीमेल से आई तो बना जाएगा ये वाली कहानी, और या फिर अगर आ रहा है फीमेल से ये और मेल से आ रहा है ये तो भी बना जाएगा ये वाली कहानी, ठीक है। तो इस तरीके की चीजें होती हैं, मतलब कुछ मेल से और कुछ फीमेल से निकल करके आता है। तो इसमें ब्लड ग्रुप क्या हो जाएगा इसका, इसका ब्लड ग्रुप हो जाएगा ए, इसका ब्लड ग्रुप हो जाएगा ए। तो दोनों एक ही एक ही देते हैं, इसलिए ऑफ स्प्रिंग्स में हमेशा दो देखने को मिलता है। So this is the answer. आप इसको स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो, इसका इसको आप नोट भी कर सकते हो। फिर चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ की उधर हमसे क्या पूछा गया है। तो आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ की उधर हमसे क्या पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर 15 जो हमारे सामने है काफी छोटा सा लग रहा है और सवाल कुछ ऐसा है कि how does a mutagen induces mutation, explain with example. तो बात कर लेते हैं सबसे पहले about something little little about the mutation. तो म्यूटेशन के बारे में हमने पढ़ा था कि एक ऐसी चीज है जिसके कारण से हमारे जो डीएनए का, डीएनए में जो सीक्वेंस है, ये सीक्वेंस जो है इसमें चेंज आता है and this change results in change in change in genotype, ठीक है, इसमें भी चेंज लाता है। और ये फिर इसके कारण से क्या हो जाता है, यहां पर कुछ हमारे पास जेनेटिक, जेनेटिक डिसऑर्डर्स हमें देखने को मिलते हैं। So this is a simple, simple line about mutation. और हमने ये देखा था कि म्यूटेशन को है, म्यूटेशन को जो है वो म्यूटाजेन क्या करता है, इंड्यूस करता है, ठीक है। तो सवाल यही है कि म्यूटाजेन कैसे इसको इंड्यूस करता है। तो कह रहा है कि mutagen can change the alignment and composition of the nitrogenous base pair of DNA, मतलब इसके सीक्वेंस में ये चेंज लाएगा, that results in change in the product of the gene thus bring about the mutation. और ये क्या करता है, सिंपली इसके सीक्वेंस में चेंज ला देता है। इसके जो नाइट्रोजनस बेस पेयर, अगर डीएनए की बात करें तो डीएनए, डीएनए की बात करें तो एक तो नाइट्रोजनस बेस पेयर यहाँ मौजूद होता है, इसके बात करें तो इसमें पेंटोज शुगर मौजूद होता है, और बात करें तो इसमें फॉस्फेट ग्रुप मौजूद होता है। ये सारे मिलकर के डीएनए बना रहे होते हैं। तो उसके नाइट्रोजनस बेस पेयर में ये चेंज लाता है, उसके कारण इसकी सीक्वेंसिंग में चेंजिंग देखने को मिलता है, जस्ट because कि इसमें फिर जेनेटिक मेकअप उसमें चेंज होता है एंड फिर ये जेनेटिक डिसऑर्डर्स कैरी करता है। तो ये सिंपली म्यूटाजेन क्या करता है, इसके नाइट्रोजनस बेस पेयर को ये चेंज कर रहा होता है। अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो यूवी रेज, यूवी रेज बहुत बड़ा रीजन है बहुत सारे नाइट्रोजनस बेस पेयर के चेंज, ये नाइट्रोजनस बेस पेयर में ये चेंज लाता है।
और समटाइम्स यूवी रेज जो है वो रीजन बनते हैं स्किन कैंसर्स के भी। सो ये रहे इसके बारे में कुछ छोटी सी बातें, इसको भी आप नोट करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। फिर हम आगे चलते हैं, कुछ आगे छोटी सी चीजें डिस्कस करनी है हमें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं और यहां पर होता है हमारा ये very short answer type questions complete. उम्मीद है कि आपको चीजें समझ में आई होंगी। अगर चीजें समझ में नहीं आई होंगी तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर के हमसे डाउट पूछ सकते हैं। साथ साथ एक और इंफॉर्मेशन आपके लिए, that is about the Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो देता है बिल्कुल ही free and quality education from kindergarten to class 12th। आपकी बहुत ही ब-, बच्चे से आपकी जर्नी स्टार्ट की जाती है और आपके लास्ट तक आपका साथ दिया जाता है पूरे स्कूल एजुकेशन में। इसके लिए आपको किसी तरीके के लिए पेमेंट करने की जरूरत नहीं है, सब कुछ 100% फ्री है। हमारे पास बुक्स एंड ई बुक्स भी अवेलेबल हैं, जिसको आप लिंक जो डिस्क्रिप्शन में है वहां से जाकर के आप फिर आगे इसके ऊपर ब-, जा करके आप बुक्स और ई बुक्स ले सकते हैं। वीडियोस देखने के लिए आपको आना होगा Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर। अगर यहाँ पर आपको वीडियोस देखने में परेशानी हो रही है, वीडियोस नहीं मिल रहे हैं, जस्ट बिकॉज की हजारों वीडियोस हैं आपके लिए जिन्हें देख करके आप अपने एग्जामिनेशन में बहुत अच्छा कर सकते हैं, तो आप आ सकते हैं हमारे एप्लीकेशन पे या फिर आप विजिट कर सकते हैं W W W dot magnet brains dot com. यहाँ पे आके आपको अपनी क्लास को सेलेक्ट करना है, सब्जेक्ट, चैप्टर, लेक्चर, और फिर आप देख सकते हैं, वीडियोस को एंजॉय कर सकते हैं। सीबीएसई, एनटीएसई, ओलंपियाड, सीयूईटी और डिफरेंट स्टेट बोर्ड सबकी पढ़ाई यहाँ से आप कर सकते हैं बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छे बात के साथ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ। Tata, thank you, bye bye.